Hello there students, welcome back. ये क्वेश्चन है 2007 के गेट एग्जाम में से दो मार्क्स के लिए। तो एक बारी मैं पूरा क्वेश्चन पढ़ता हूं, फिर हम इसे सॉल्व करेंगे। Suppose only one multiplexer and one inverter are allowed to be used to implement any Boolean function of n variables. यानी कि आप एक multiplexer और एक not gate he use कर सकते हो किसी भी बुलियन फंक्शन को इंप्लीमेंट करने के लिए, और उस बुलियन फंक्शन में n variables हैं। What is the minimum size of multiplexer needed? Okay, तो ये रहे चार ऑप्शंस। आपको पता है n variables वाले बुलियन फंक्शन को इंप्लीमेंट करने के लिए two raise to the power n is to one multiplexer की जरूरत पड़ेगी। यानी कि ऑप्शन ए आंसर होता अगर हमें सिर्फ multiplexer यूज करके इंप्लीमेंट करना था, बट यहां पे multiplexer के साथ साथ एक not gate भी दिया गया है, तो not gate use करके हम multiplexer का साइज कम कर लेंगे बाय वन, यानी कि two raise to the power n is to one से हम two raise to the power n minus one is to one पर चले जाएंगे। तो आंसर है ऑप्शन सी। अब ये क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए था। अगर आपने थ्योरी पढ़ी है और आपने ऐसे एक दो क्वेश्चंस किए हैं, यानी कि एक फंक्शन को multiplexer से इंप्लीमेंट किया है, तो आपको ये क्वेश्चन को सॉल्व करने में ज्यादा से ज्यादा दस पंद्रह सेकंड लगेंगे। एनीवेज, अब मैं इसे डिटेल में एक्सप्लेन करता हूं। देखो, मान लो n की वैल्यू है थ्री, हमारा फंक्शन इन तीन वेरिएबल्स पर डिपेंड कर रहा है। कोई भी फंक्शन ले सकते हो आप, let's assume zero zero one zero one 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 zero, okay, कुछ भी मान लो। अब अगर इसे आप सिर्फ multiplexer से इंप्लीमेंट करना चाहते हो तो देखो हमें लगेगा two raise to the power three ratio one multiplexer, यानी कि एट रेशियो वन। यहां पे मैंने एक eight S to one multiplexer बना रखा है। इसे अगर ऐसे multiplexer से इंप्लीमेंट करना है तो कुछ नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ ये जो फंक्शन की आउटपुट्स हैं इन्हें एज it is इसकी इनपुट में कनेक्ट कर दो, यानी कि zero zero one zero zero one zero triple one zero zero triple one zero, बस ये फंक्शन इंप्लीमेंट हो गया। देखो यहां पे मान लो हम इस आउटपुट की बात कर रहे हैं तो फाइव पर आउटपुट हाई है। जब यहां पे वैल्यू होगी वन जीरो वन, ये अपनी फिफ्थ इनपुट को सिलेक्ट करेगा, यानी कि ये वाली, तो इस पे हमने वन कनेक्ट किया, यानी कि इसकी आउटपुट भी हाई आएगी। ओके, सो ऑन, इन सभी इनपुट्स के लिए यही वैल्यूज ही तो हमने कनेक्ट कर रखी हैं जो फंक्शन की आउटपुट थी, तो इसकी आउटपुट भी वही होगी, यानी कि फंक्शन इंप्लीमेंट हो गया। बट अब अगर हम इस multiplexer का साइज कम करना चाहते हैं, यानी कि यहां पे two ratio three by one use किया है, sorry two power three ratio one use किया है, अगर हम two power two ratio one use करना चाहते हैं, यानी कि फोर इस टू वन, क्या वो हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि हमारे पास एक इन्वर्टर है।
लेट्स सी वो कैसे होगा। अब यहाँ पे हमने तीनों वेरिएबल सिलेक्ट लाइन में यूज किए हैं। टू फोर इज टू वन में हम यहाँ पे दो वेरिएबल्स ही यूज करेंगे। देखो लेट मी शो यू। अब हम एक multiplexer और एक नॉट गेट यूज करके इंप्लीमेंट करना चाहते हैं वो फंक्शन। देखो मैंने दो वेरिएबल्स इसकी इनपुट में, अ, सिलेक्ट लाइंस में यूज कर लिए। तीसरा वेरिएबल कहाँ यूज होगा, लेट्स सी। देखो जब ये सिलेक्ट लाइंस हैं जीरो जीरो, यानी कि ये दो केस, दोनों में ही आउटपुट फंक्शन की जीरो चाहिए, यानी कि सी चाहे कुछ भी हो हमें फर्क नहीं पड़ता, आउटपुट पक्का जीरो होगी। तो जीरो जीरो में ये multiplexer जो भी यहाँ पे कनेक्टेड है उसे आउटपुट में देगा, तो यहाँ पे जीरो कनेक्ट कर दो। ओके, अब इस केस में देखो जब ए बी की वैल्यूज हैं जीरो वन, तो multiplexer जो भी यहाँ पे कनेक्टेड है, यानी कि फर्स्ट इनपुट पे जो भी कनेक्टेड है उसे आउटपुट में देगा। ये जीरोथ इनपुट, ये रही फर्स्ट इनपुट। हमें इस केस में चाहिए सी कॉम्प्लीमेंट। देखो जीरो वन जीरो वन, यानी कि ये दोनों केसेस में फंक्शन की आउटपुट है सी का जो भी कॉम्प्लीमेंट है। सी जीरो है तो आउटपुट वन आई, सी वन है तो आउटपुट जीरो आई, यानी कि यहाँ पे भी आप सी कॉम्प्लीमेंट कनेक्ट कर दोगे। ओके, अब जब फंक्शन की वैल्यू है वन जीरो, इस केस में देखो क्या होगा। वन जीरो के केस में यहाँ पे आपको कनेक्ट करना पड़ेगा वन। ओके, ये आउटपुट, सॉरी ये इनपुट परमानेंटली वन होगी, क्योंकि इन दोनों ही केसेस में फंक्शन की आउटपुट है वन, यानी कि फंक्शन है इंडिपेंडेंट ऑफ सी। ओके, और लास्ट केस में आप देख सकते हो फिर से हमें सी कॉम्प्लीमेंट चाहिए। अब देखो जीरो और वन तो जनरेट करने की जरूरत ही नहीं है, हमें सिर्फ सी कॉम्प्लीमेंट जनरेट करना है वेरिएबल सी से। उसके लिए एक नॉट गेट है हमारे पास। ओके, तो ये देखो सर्किट ऐसे बनेगा, ये रहा सी, हमने उसे इन्वर्ट किया और यहां पे कनेक्ट कर दिया। ओके, इसी को ही हमने फोर्थ इनपुट में भी कनेक्ट कर दिया। तो ऐसे हम एक एन वेरिएबल वाले फंक्शन को two power n minus one is to one variable, is to one multiplexer से इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो इस multiplexer का साइज और भी कम कर सकते हो, यानी कि ऑप्शन डी भी आंसर हो सकता था, बट उसके लिए सिर्फ नॉट गेट से काम नहीं चलेगा, हमें शायद कुछ एंड और कुछ और गेट्स की भी जरूरत पड़ेगी। ओके, मतलब कि इस केस में आंसर ऑप्शन डी नहीं है, इस केस में आंसर सी ही है। ओके।